कीड़ा जुझ में आस्टिएश है का लिचे ही Mark कर सकते हैं और एक्सकोर्ड के लटेश्स के लिए आपडेट के लिए ऑनलाइजू इसके लिए और हम मालूम नहीं कर है कि बायर कौन सी कंट्री से मिलेगा उस केस में हम पहले से F.O.B या सी ए प्रैस केसे केलकूलेट करें तो यहां आपको पता दूसर आपको पता नहीं आपका बायर कौन सी कंट्री से आएगा पड़ आपका पॉट ऑफ लोडिंग जो है मौस्टली डिसाइड़ रहता है तो आप जो है एफोवी प्राइजिंग केल्कुलेट पहले से कर सकते हैं मुंबई पॉट एफोवी मुद्रा पॉट वो क्या होता है फिक्स होता है जैसे कि मैं अमदाबाद से आएगा कभी जर्मनी से आएगा कभी दुबई से कभी सिंगपोर से आएगा तो उसका सी एड़ गाल कॉटconomic करके रखना तो आपको यहाँ पर जी प्राइज है पहले से क्ल्कुलेट करके रखना है और एक्स्पो्रकूर का फ्रचा कौन देता है तो यहां पर मैं आपको बता दूँ आप एक्सपोर्ड करना चाहते हो तो उसके अंदर जो भी expenses लगते है वो सारा expense buyer देता है मतलब यहां पर जो भी logistic होगा आपकी factory से goods load होगा फिर like ICD में जाएगा उसके बात जो है port में जाएगा जो भी transportation हो गया लोजिस्टिक हो गया freight forwarding हो गया उसका जो भी expense लगता है वो बायर देता है मतलब export के अंदर जो भी logistic का खरसा और expense होता है इवन packing का जो expense होता है वो भी बायर देता है मतलब all expense in export will be paid by the buyer next comment Mr. Sandeep का sir में वीडियो में एक ही बार सवाल पूछता हूँ मैं इस बार ऐसे जैसे आप जोलरी भी export करते हैं और handicraft भी जबकि दोनों अलग-अलग है HSN code अलग है तो क्या आपने अपनी GST के registration में पहले से mention कर दिया है अलग-अलग चीज़े के लिए GST का कैसे करें marketation कीजिए तो यहां पर मैं आपको बता दूँ जब हम लोग GST लेते हैं पहली बार तो वो लोग हमको पूछते का मेन लाइन ओ बिजनेस कौन सा है आप कौन सी product में डील करना चाहते है उसके फाइव जनरली जो है और GST वाले जो है 5 product के बारे में पूछते है या 5 product line के बारे में पूछते है तो यहां पर आपको क्या करना जब आप GST लेते हो तो मेन मेन आपका जो लाइन है वह आप वहां पर लिखवा दीजिए जैसी कि कोई garment हो गया तो garment का को एक एक score दे दीजिए फिर आपको हेंडी क्राफ में काम करना है तो हेंडी क्राफ का को एक score दे दीजिए तो यहां वह मैं आपको पता दूँ वह GST वालों का problem है वह लोग क्या करते है कोई भी आपको जो इंट्रेस्ट है ओ फाइव एचेस कोड आप GST में लिख दीजिए और आप कोई भी product export कर सकते हो इसमें कोई problem की बात नहीं है क्यों गवर्मेंट एक ही GST दे रही है GST council जो है उमको सारी product अलाव नहीं करता है तो आप जो है फाइव में एचेस कोड दे है और RCMC जो है वो different product के लिए लेना पड़ता है GST और IC जो है कोई भी product के लिए एक ही चलता है नेक्स कोमेंट है जया सींग का merchant exporter बनने के लिए क्या क्या process होता है DZFT में registration करवाना होता है आप एक merchant exporter बनना चाहते हो तो यहां पर मैं आपको step by step बताता हूँ कि आप जो है merchant exporter कैसे बन सकते हो तो सबसे पहले आपको एक कमनी खोलना पड़ेगा उसमें आप partnership company partnership company LLP company या private limited company खोल सकते हो या OPC company भी खोल सकते हो आप स्टार्टिंग लेवल पे हो तो proprietorship company शरू किजिए उसका आपको bank account खुलवाना है क्या खुलवाना है bank account खुलवाना है और उसका IEC लेना है याज DZFT में आपको registration करके DZFT से IEC लेना है और दूसरा जो है आपको GST का उन शिल में registered करके GST का certificate लेना है और आपको product के प्रड़क एक्सपोर्ट करना चाहते हो तो आपको अपेडा लेना है और आपको फूट प्रड़क एक्सपोर्ट करना है तो merchant फसाई लेना है merchant exporter को merchant फसाई लेना है manufacture exporter को manufacture फसाई लेना है तो आपको merchant exporter बनने के लिए IEC RCMC और GST basic तिन डोक्यूमेंट की requirement रहेगी क्योंकि आपका कोई plant नहीं है तो आपको फसाई का लेना पड़ेगा तो यहां पे आपको merchant exporter बनना है तो proprietorship company का registration 10,000 में हो जाएगा उससे भी कम में हो जाएगा बट मैं आपको ज्यादा बता रहा हूँ उसके बाद next IC जो है वह आपको around 2000 में मिल जाएगा government का fee जो है वह तो only 500 रुपीज है तो 2000 में आपको IC मिल जाएगा और GST भी आपको 2000 में मिल जाएगा government का fee GST के अंदर 0 है बट CA जो है generally आपको 2-3,000 में आपको GST निकाल के देगा तो यहाँ पर इतना जो है खर्चा होता है around 15,000 हुआ उसके बाद जो है आपको website बनाना है around 10,000 आप गिन लीजे तो और marketing करना है ब्रोशन वगरे उसका 5000 गिन लीजे तो around 30,000 हुए और भी कोई खर्चा है marketing के लिए या आपको कुछ training वगरे लेना पड़ा उसका खर्चा आप गिन लीजे तो यहाँ पर around 50,000 के अंदर आप merchant exporter बन सकते हो दूसरा जो है product के लिए कितना investment लगेगा अगर 100% payment advance मिलता है तो आपको यहाँ पर investment करने की कोई जरूत नहीं है मतलब 50,000 के investment में आप exporter बन सकते हो म मतलब यहाँ पर advance payment मिलता है तो आप जो है अपना business 50,000 रुपीज में शरू कर सकते हो और कोई भी expense जनरली जो है export में होता है वो तो बायर से ही लेना होता है जिसी कि testing report वगरे हो गया बायर के नाम का packing वगरे करना है इवन हमार नाम का packing करना है तो भी expense जो है खर्चा जो है हो बायर ही देता है तो 50,000 रुपीज में भी आप export business शरू कर सकते हो next comment है sir एक cap वर्थ 4,000 आई नार का खरीदना है US यह तो इस पे मेरा कितना custom duty लगेगा इंडिया में please reply तो आप जो है 4,000 का cap US के अंदर खरीदते हो उसका इंडिया के अंदर जो है आपको कितने import duty भरना पड़ेगा यह इंडिया के अंदर कोई भी चीज आप प्रस्नल यूज के लिए लाते हो तो आराउंड जो है 36.5% import duty भरना पड़ता है और आप यह commercial यूज के लिए business purpose से लाते हो तो डिपेंड रहता है कितना import duty आई गेट के उपर है custom के अंदर जितना import duty होगा वह आपको भरना पड़ेगा प्लस GST भरना पड़ेगा सपोज import duty के उपर 20% है प्लस 18% GST जो है जो भी category में आपका GST आता है उस हिसाब से GST भरना पड़ेगा तो यहां पर दो option है प्रसनल import करते हो तो around 36.5% import duty आपको फ्लेट भरना पड़ेगा दूसरा जो है प्रोफिशनल इंपोर्ट करते हो तो आपको जो है custom के इसाब से import duty भरना पड़ेगा next comment Mr. Sushant Ka Sir what is MSME what is the benefit of MSME please make detailed video on MSME certificate तो MSME को आज के दिन में उद्यम बोलते है पहले था उद्योग आधार अभी बोलते उद्यम certificate बोलते है तो MSME का जो certificate है बहुत ही अच्छा है उसके बहुत सारे benefit है हमारी government बहुत सारे benefit micro small and medium enterprise को दे रही है वो सारे benefit loan वगरे जो है MSME का उद्यम का आपके पार certificate है तो ही आपको मिलेगा तो आप export import business करना चाहते हो या आप local business करना चाहते हो उद्यम आधार जो है वो आप ले लिजेगा जिससे आपको government का बहुत सारा subsidy मिलेगा मतलब ministry of MSME के जो सारे benefit है वो उद्यम certificate से आपको मिलता है और भी को export import related query है तो वीडियो के नीचे comment कीजे उसका भी answer में यहाँ पे वीडियो के माध्यम से दूँगा और प्रैक्टिकल ही export import सिखना चाहते हो एक गुजराती businessmen से business सिखना चाहते हो तो हमारा training जोइन कर सकते हो जिसके अंदर में ही सिखाऊंगा पूरा सिखाऊंगा Let's go global together, thank you Thank you for watching this video, export import के latest update के लिए हमारा telegram channel जोइन कीजे और मुझे social media पे follow कीजे जिसका link नीचे description में दिया किया है And export import के latest video सबसे पहले देखने के लिए मेरी YouTube channel को subscribe कीजे और bell icon को click कीजे जिससे आपको जैसे नया वीडियो आएगा notification मिल जाएगा Let's go global together, thank you, Jai Hind Let's go global together, thank you